हेलो दोस्तों, न्यू एग्जाम चैनल में एक बार फिर से आप सबों का स्वागत करता हूं। मैं हूं परमानंद और आज आप सबों के लिए लेकर के आया हूं HPCL EXAM SYLLABUS और HPCL का एग्ज़ाम कब होने वाला है उसके रिगार्डिंग एक बहुत बड़ा ऑफिशियल नोटिस आ चुका है, जिसके लिए मैं अभी डिस्कशन करूंगा कि उसका क्या, अ, EXAM DATE है और उसका क्या सिलेबस है। तो चलते हैं दोस्तों, ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं आपके ऑफिशियल सिलेबस पे लेके चलते हैं। उसके बाद मैं EXAM DATE की भी बात करूंगा कि EXAM DATE कब होने वाला है। तो चलते हैं, लेके चलता हूं इसके एग्ज़ाम के सिलेबस पे। जैसा कि आप के स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा दोस्तों कि सिलेबस किसका है, ऑपरेशन टेक्नीशियन का है। ये दोस्तों आपके HPCL के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर दिया गया है सिलेबस, जहां से आप भी डाउनलोड करके देख सकते हैं कि HPCL का सिलेबस क्या होने वाला है और उसका ड्यूरेशन ऑफ टाइम क्या होगा, एग्ज़ाम क्या पैटर्न होने वाला है। तो दोस्तों एग्ज़ाम का जो टाइम होगा वो आपका दो घंटे का रहने वाला है और टोटल मार्क्स यानी कि नंबर की बात करें तो एक सौ नंबर होगा और यहाँ पे लिखा हुआ है कि सभी क्वेश्चन जो है एक एक नंबर होंगे और नो निगेटिव मार्किंग है। तो दोस्तों आपका निगेटिव मार्किंग नहीं है। यदि आप हंड्रेड में हंड्रेड क्वेश्चन बनाते हैं तो आपको हंड्रेड मार्क्स मिलेगा और यदि एक भी क्वेश्चन गलती होता है तो उसके लिए नंबर कटने वाला नहीं है। ठीक है, तो चलते हैं दोस्तों इसके सिलेबस की बात करते हैं। तो सिलेबस आपका जैसा कि दिया गया दो भागों में, एक फिफ्टी नंबर का दिया गया नॉन टेक्निकल और फिफ्टी क्वेश्चन का दिया गया है टेक्निकल। तो दोस्तों इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका क्या-क्या क्वेश्चन पूछने वाला है। और मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि इसके बाद मैं लगातार जो है ऑपरेशन यानी टेक्निकल का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है चैप्टर वाइज वो मैं लाऊंगा। पर डे जो है अब मैं वीडियो लाने वाला हूँ और सभी ब्रांच का तो नहीं, सिर्फ केमिकल का मैं कोशिश करूँगा ये लाने का। और ये आप देख सकते हैं क्या-क्या सिलेबस होने वाला है, इस सभी का मैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं देख लेता हूँ कि जनरल एप्टीट्यूड यानी कि जनरल क्वेश्चन आपका क्या नॉन टेक्निकल में रहने वाला है। तो जनरल क्वेश्चन आप देख सकते हैं दोस्तों कि इंग्लिश से रहने वाला है, मैथ से रहने वाला है, रीजनिंग से रहने वाला है और जीके, जीएस और एनवायरनमेंट से रहने वाला है।
इनसे आपका दोस्तों 50 क्वेश्चन का क्वेश्चन रहने वाला है। यही हो सकता है कि पंद्रह क्वेश्चन और पंद्रह क्वेश्चन रीजनिंग और मैथ से पूछा जाएगा, यानी टोटल क्वेश्चन जो है आपका तीस इससे पूछा जाएगा और दस क्वेश्चन इंग्लिश से पूछा जाएगा और दस क्वेश्चन जी के जी एस से पूछा जाएगा। ये कंफर्म नहीं है कि पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, बट ज़्यादा उम्मीद है कि पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन इससे संभावित बनते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। पार्ट सेकंड में जो जैसा कि दिया गया है कि टेक्निकल पार्ट, टेक्निकल पार्ट में आपका कौन-कौन से विषय से पूछा जाएगा। आप देख सकते हैं कि आपका टोटल जितने भी केमिकल में विषय पढ़े हैं, सब्जेक्ट पढ़े हैं, सभी सब्जेक्ट से तो नहीं, बट जो जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है वो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट से यहाँ पे पेपर उठाया जाने वाला है। जैसा कि आप फर्स्ट पेपर देख सकते हैं C R A, C R A जो कि अपने आप में बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट पार्ट रखता है, इससे आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। और मैं जैसा कि मैंने बोल चुका हूँ कि मैं अब पर डे आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाने वाला हूँ, वो भी सब्जेक्ट वाइज, तो आप उस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको पूछा जाएगा, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि फ्लूइड मैकेनिक्स से आपका पूछा जाने वाला है। थर्ड आपका हीट ट्रांसफ़र से पूछेगा, मास ट्रांसफ़र से पूछेगा, प्रोसेस इंस्ट्रूमेंटेशन से पूछेगा, मैकेनिकल ऑपरेशन से, और मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहाँ पे दिया गया है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग कहे तो यहाँ पे मेनली जो है आपका वही मैकेनिकल ऑपरेशन से रिगार्डिंग ये थोड़ा सा, और ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग मेनली आपका जैसा कि आप कह सकते हैं क्या सिलेबस मैकेनिकल इंजीनियरिंग से तो नहीं देना चाहिए, बट यहाँ दिया गया तो कुछ पार्ट हो सकता है। इक्विपमेंट से रिगार्डिंग आपका पूछा जाएगा, इंडस्ट्री सेफ्टी क्या क्या है इसके रिगार्डिंग पूछा जाएगा, इक्विपमेंट के डिजाइन जैसे है ना, एक पेपर है इक्विपमेंट डिजाइन से ओपी गुप्ता में जब आप देखिएगा तो इसके रिगार्डिंग दिया गया है। प्लांट एंड यूटिलिटी से दिया गया है, इससे आपका पूछा जाएगा। ये दस सब्जेक्ट जो है जिससे आपका क्वेश्चन पूछे जाने वाला है। तो मैं सभी सब्जेक्ट से इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाऊंगा। और रहा EXAM DATE की बात, तो EXAM DATE जो है दोस्तों वो ऑफिशियल नोटिस आपको दिखाता हूँ कि ऑफिशियल नोटिस क्या आया है। ऑफिशियल नोटिस दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि क्या दिया गया है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है सात अगस्त से होने वाला है और वो भी दिन संडे को पड़ता है। और आप एडमिट कार्ड जो है अपना डाउनलोड करना स्टार्ट कर सकते हैं तेईस तारीख से, यानी कि तेईस जुलाई से इसी मंथ से आपका क्या syllabus sorry admit card download करना स्टार्ट कर दीजिएगा। और रहा सिलेबस की बात, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये आपका ऑफिशियल सिलेबस आपके वेबसाइट पे ही दिया गया है, तो मैं यहीं से डाउनलोड किया हूँ, तो आप डाउनलोड करके यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप अपनी तैयारी करने में लग जाइए और जहाँ तक ही रहा मेरी बात, तो मैं जहाँ तक पॉसिबल हो सकता हूँ मैं अपना एफर्ट लगाऊंगा और आपके लिए बेस्ट मटेरियल प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो सारे का सारा मैं डालूंगा और अभी तक जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए HPCL का वो सभी मैं डालने की कोशिश करूंगा और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो सभी डालने की कोशिश करूंगा। इसी प्रकार से लगे रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ और इसी प्रकार से मैं लगातार नेक्स्ट वीडियो लाते रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.